आप सब के अंदर विराजमान परमपिता परमेश्वर को मेरा प्रणाम। संसार के अंदर जब लोग भक्ति करने की सोचते हैं, विचार उत्पन्न होता है कि कोई तो संसार के अंदर ऐसी ताकत है, ऐसी परम सत्ता है जो पूरे ब्रह्मांड को चलाए हुए है, संसार को चलाए हुए है, किसी भी रूप में, किसी भी प्रकार से कोई तो कारण है जो इन शरीरों को छोड़ करके कोई सत्ता चली जाती है, जिसका प्रभाव पूरे शरीर के अंदर देखने को मिलता है कि सारी इंद्रियां काम छोड़ देती हैं, सब अंग काम छोड़ देते हैं, एक एक करके सब अंगों से प्राण सिमटते चले जाते हैं। कोई ऐसा तत्व है जिसके बाद डॉक्टर भी मना कर देते हैं, संसार भी मना कर देता है, परिवार भी बोल देता है अब ये किसी काम का नहीं है, ये तो समाप्त हो गया, सब कोई मुख मोड़ लेता है। तो जब ये विचार उत्पन्न होते हैं, फिर किसी न किसी की तलाश करते हैं कि कैसे वहाँ तक पहुँचा जाए, कौन रास्ता दिखाएगा, कैसे किस प्रकार से कहाँ पहुँचना है, क्या छोड़ना है, कौन सा कर्म करना है, पुण्य क्या है, पाप क्या है, सही क्या है, गलत क्या है। अनेकों विचार मन के अंदर उत्पन्न होते हैं। कुछ लोग इन विचारों को देखकर, सुनकर, इनसे प्रेरित होकर के भक्ति के मार्ग में प्रयास करने लगते हैं। कुछ लोग ये सोच करके कि नहीं, अभी कहाँ से मैं आया है, थोड़े दिनों बाद कर लेंगे, आगे कर लेंगे, ये छोड़ करके कल के ऊपर टाल देते हैं। कुछ लोग खोज में लग जाते हैं कि कोई रास्ता दिखाने वाला मिले। कुछ लोग बिना खोज के ही स्वयं ही खुद ही अपने मन माने ढंग से साधना शुरू कर देते हैं, मन माना आचरण शुरू कर देते हैं। जैसा उनको मन होता है उसी प्रकार से प्रयास शुरू कर देते हैं। कुछ लोग पुस्तकें पढ़ के उनसे जो ज्ञान मिलता है, जो सीखने को मिलता है, उससे रास्ता खोजने पर लग जाते हैं। कुछ लोग सुन करके इधर उधर की दो चार बातें अपने आप को उनके अनुसार ढालने के लिए लग जाते हैं। कुछ लोग संतों का चरित्र पढ़ करके, सुन करके, वर्णन सुन करके, देख करके, इतिहास जान करके, खोजबीन करके और सत्य की खोज में लग जाते हैं। कुछ लोग पूजा पाठ के अंदर लग जाते हैं। सबके जितने जिसके मन के अंदर जैसे विचार उत्पन्न होते हैं उसी प्रकार से वो जीव परमात्मा के मार्ग के ऊपर किसी भी रूप में, चाहे पूजा की हो, किसी भी रूप में पाठ किए हो, किसी भी रूप में सुमरण किया हो, लेकिन लग जाते हैं। समय चाहे कितना भी लगो, वो बदलने लगते हैं, लेकिन उनके अंदर सवाल समाप्त नहीं होते। एक एक चीज करके छोड़ने लगते हैं। पहले शराब छोड़ देते हैं, नशा छोड़ देते हैं, फिर मांसाहार छोड़ देते हैं, फिर बुराइयों को त्यागने लगते हैं, निंदा चुगली छोड़ने लगते हैं, क्रोध के ऊपर काबू करने लगते हैं, इंद्रियों के ऊपर पकड़ करने लगते हैं और एक एक जो कमियां हैं उनको दूर करने का प्रयास शुरू कर देते हैं। लेकिन फिर भी मन को संतुष्टि नहीं मिलती। क्यों? क्योंकि ध्यान जब तक नहीं जमेगा, रास्ता नहीं मिलेगा और पूर्ण गुरु की खोज नहीं होगी, हृदय के अंदर उसका स्थान नहीं होगा, जब तक हृदय के अंदर इतना जगह नहीं होगी कि वहाँ बैठा करके भजन कर सके। बहुत समय पहले जब हमने ये काम शुरू किया था, तब शुरुआत की बात थी, बहुत जीव आ रहे थे। उन्होंने कहा कि भजन कैसे किया जाता है। हमने कहा आपका काम बैठने का है। उन्होंने कहा बैठने से ध्यान नहीं लगता, कैसे करें। हमने विधियां सिखाई, पद्धति सिखाई। उन्होंने भी बहुत कोशिश की, फिर कहा कि नहीं लगता। मैंने कहा जब समर्पण हो जाता है तो भजन करना गुरु का कार्य होता है। जब हृदय के अंदर गुरु को जगह मिल जाती है, जब हृदय के अंदर गुरु का वास होता है तो सुमरण शुरू हो जाता है। उन्होंने प्रयास किया और वो समय आ गया कि जब जगह मिली और हृदय के अंदर भजन शुरू हो गया, सुमरण शुरू हो गया। जब तक हृदय के अंदर विराजमान रहे तब तक भजन चलता रहता है, सुमरण होता रहता है, ध्यान लगता रहता है, हिलाए से भी नहीं हिलता, प्रयास से भी नहीं हिलता। ध्यान को अगर इधर उधर दौड़ाने की कोशिश करें नहीं दौड़ेगा, मन को भगाने की कोशिश करें नहीं भागेगा, क्योंकि साक्षी साथ में है, नाम रटवाने वाला साथ में है। हरदम जब जागृत रहेगा जीव कि किस प्रकार से कैसे करना है, कोई देख रहा है मुझे, उसका क्या प्रभाव होगा, और एक एक सांस सावधानी के साथ कि कोई गवाह है जो मेरे श्वासों को गिन रहा है, कोई है साक्षी जो एक एक श्वास का ध्यान रख के और ऊपर तक ले जाने का प्रयास कर रहा है, तो आप और जागृत होने की कोशिश करोगे और सावधानी के साथ भजन करोगे। और मन अगर भागेगा तो आप भागने नहीं दोगे। मन उस जंगली जानवर की तरह से है जो जंगल में भागता रहता है, फड़फड़ाता रहता है, और आप उस शिकारी की तरह से जब हो जाओगे कि कितना भी भागे शिकार किए बगैर नहीं मानेंगे, तो जब आप उसकी तरह से हो जाओगे, ये मन कितना भी भाग ले, कितना भी प्रयास कर ले, कितनी भी दौड़ लगा ले, कितने भी छुपने की कोशिश कर ले, कितनी ही बुराइयां कर ले, कितना इस संसार के अंदर घूम ले, कितना भ्रमित कर ले जीवों को, कितना जीवों को भटका दे, कितना माया के अंदर लिप्त कर दे, लेकिन शिकारी की नज़रों से बच नहीं सकता। जब भी उसके निशाने के ऊपर आएगा, तीर छोड़ देगा और मन समाप्त।